Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Mahtari Vandan Yojana का जो फॉर्म है आज 5 फरवरी 2024 से स्टार्ट हो जाएगा। तो आप लोगों को आज से फॉर्म 12 बजे के बाद फिल होना शुरू हो जाएगा। आप ऑनलाइन या ऑफलाइन माध्यम से भी फॉर्म को फिल कर सकते हैं। इस वीडियो में आप लोगों के दो सवालों का जवाब देने वाला हूँ। अगर आपके पास निवास प्रमाण पत्र नहीं है, आपके पास निवास प्रमाण पत्र नहीं है तो आप कैसे अप्लाई कर पाएंगे? अगर आपके पास विवाह प्रमाण पत्र नहीं है तो कैसे अप्लाई कर पाएंगे? इन दोनों सवालों को आपके यूट्यूब में किसी ने जवाब नहीं दिया है। मैं आप लोगों को ऑफिशियल बात बताने वाला हूं जिससे कि आपको कोई परेशानी नहीं होगी। आप ध्यान से सुनेंगे और अप्लाई कर लेंगे, ठीक है। सबसे पहले देखते हैं महतारी वंदन पात्र हितग्राहियों से वार्डों में आज से लिए जाएंगे आवेदन। आपके ग्राम पंचायत, वार्ड पंचायत या वार्ड में जाकर आप लोगों से नगर निगम, नगर पंचायत वाले अब आप लोगों से क्या लेंगे, आवेदन लेंगे, ठीक है। अगर वहाँ पे आपका निवास प्रमाण पत्र नहीं है तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा। आपके पास निवास प्रमाण पत्र और विवाह प्रमाण पत्र नहीं है तो विवाह प्रमाण पत्र एवं निवास सत्यापन के लिए नहीं होगी परेशानी, पार्षद करेंगे सत्यापित। देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि नगर नगर निगम के जो पार्षद होते हैं उनके द्वारा नगर निगम के अंतर्गत आने वाले हितग्राहियों का सत्यापन कर दिया जाएगा, आपको कोई परेशानी नहीं होगी। अगर आपके पास विवाह प्रमाण पत्र नहीं भी है तो आपका सत्यापन हो जाएगा। आपका निवास प्रमाण पत्र नहीं है तो आपका सत्यापन हो जाएगा। कैसे होगा? तो आप लोग अगर जो आपके वार्ड पार्षद हैं उनके पास जाएंगे या फिर नगर पंचायत में है तो आप जो आपके यहाँ का नगर पंचायत के जो अध्यक्ष होते हैं उनके पास अगर जाएंगे तो वो आपको विवाह प्रमाण पत्र अपने लेटर पैड पर लिख कर सील साइन करके दे देंगे, जो कि आपका मान्य होगा। और निवास प्रमाण पत्र के लिए एक फॉर्म आता है जिस पे लिखा रहता है जाति निवासी प्रमाण पत्र, उस पर आप लोगों का सत्यापित करके दे देंगे तो आपका मान्य होगा। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को दोनों जो जानकारी है बहुत अच्छी लगी होगी, क्योंकि अब आप लोगों को भटकने की ज़रूरत नहीं है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपके ग्राम पंचायत के जो सदस्य हैं वे या फिर आपके वार्ड में जो आपके पार्षद हैं वे, उनके द्वारा आपके जो विवाह प्रमाण पत्र है उसका सत्यापन हो जाएगा और आपका निवास प्रमाण पत्र का भी सत्यापन हो जाएगा। तो आप लोग निडर होके आप लोग फॉर्म फिल करेंगे। फॉर्म का अट्ठा अट्ठारह तारीख, अट्ठारह फरवरी लास्ट डेट है, तो आप लोग अच्छे से फॉर्म को फिल कर लेंगे और अपने आसपास जो भी नगर निगम में रहते हैं तो नगर पंचायत, नगर निगम में और नगर पंचायत में रहते हो तो नगर पंचायत में जाकर आप निवास प्रमाण पत्र और विवाह प्रमाण पत्र सत्यापित कर सकते हैं, वो पूरी तरह मान्य है। यहाँ पे देखिए mahtari vandana yojana के तहत विवाह पंजीयन प्रमाण पत्र एवं निवास प्रमाण पत्र के लिए हर निगम क्षेत्र में शिविर का आयोजन किया जाएगा, ठीक है। ये भी चीज़ें आपको क्लियर कर दी गई हैं कि पार्षद के द्वारा पार्षद को अधिकृत किया गया है निवास प्रमाण पत्र और विवाह प्रमाण पत्र के लिए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कोई डाउट हो तो कमेंट्स करें, शेयर ज़रूर करें ताकि किसी को परेशानी ना हो। धन्यवाद।